Hi everyone, welcome to my YouTube channel. और ये है मेरे स्टडी का फोर्थ डे का व्लॉग। और अभी मैं पानी पी रही हूँ। सुबह सुबह पानी पीना हमारे सेहत के लिए अच्छा होता है। और अभी ये मैं चाय पी रही हूँ। चाय पीने से मूड फ्रेश हो जाता है और स्टडी करने का मन करता है। तो कल लगभग मैंने पौने चार घंटे की स्टडी की थी और अभी ये मैं history ki padhai कर रही हूँ। मुझे history की ये बुक बहुत जल्द से जल्द कंप्लीट करनी है, इसलिए मैं डेली उसको वन आवर दे रही हूँ। और यहाँ पे मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, कहने के लिए बेबी को संभालने के लिए बहुत सारे लोग होते हैं, पर बेबी के प्रति एक माँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी होती है। हर वक्त माँ को ये चिंता रहती है कि हमारा बेबी अभी क्या कर रहा है, इसलिए कभी भी माँ उसको अपने आंखों से दूर नहीं होने देती। बेबी का सोने का टाइम रहता है, बेबी का खाने का टाइम रहता है, उसी टाइम पे उसको खिलाना पड़ता है और जब उसको नींद आए तभी उसको सुलाना पड़ता है। और बेबी के पोटी का भी टाइम नहीं रहता, वो कभी भी पोटी करती है। तो ये सारी बातें माँ को देखनी पड़ती है। तो अभी मैं रंगोली बना रही हूँ और आज मैंने ब्रेकफास्ट में पोहे बनाए थे। हमारा टाइम जब ख़राब होता है तब सारे लोग हमारे से अच्छा व्यवहार नहीं करते, और जब हमारा टाइम बहुत अच्छा होता है तब जो लोग हमें पहचान में भी नहीं होते हैं वो भी हमारा हालचाल पूछने लगते हैं। तो अभी मैं बेबी के लिए एप्पल का जूस बना रही हूँ। एप्पल कट करके उसको मिक्सर में से निकाल के उसका मैं जूस बना के बेबी को पिलाती हूँ। उसमें दूध भी डालती हूँ और वो बेबी को बहुत पसंद है। तो मैंने history की वन आवर की स्टडी की थी और अभी मैं building construction ki padhai कर रही हूँ। तो building construction के लिए मैं सिविल वन जीरो कर वन जीरो वन करके एक यूट्यूब पे चैनल है, उस सर से वीडियो देख के पढ़ती हूँ। वो सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं और मुझे उनके सारे वीडियो सब कुछ समझ में आता है। हमें हमारा टाइम अच्छा करने के लिए कोशिश करनी चाहिए। अच्छा टाइम यानी क्या कि हमें कोई अच्छी जॉब लगना। इसलिए जॉब लगने के लिए पढ़ाई करनी बहुत ज़रूरी होती है। चाहे कोई भी प्रॉब्लम आए, हमें डेली की डेली पढ़ाई करनी पड़ती है। पढ़ाई के बाद हमें अच्छी जॉब मिलेगी। गवर्नमेंट या गवर्नमेंट, हमें प्राइवेट भी जॉब मिली तो भी अच्छा है, प्राइवेट में अच्छी जॉब मिली तो वो भी अच्छी बात है। तो इसलिए हम अपने टाइम को कोसने से अच्छा है कि हम अपना टाइम अपने खुद से बनाइए।
इतना मुश्किल भी नहीं है, सब कुछ आसान होता है, सिर्फ हमें करने की देरी होती है। इसलिए अच्छे से अच्छे पढ़ाई करो, अपने टाइम को अच्छे काम के लिए यूज़ करो, तो सब कुछ हो जाएगा जो आप चाहते हो। तो अभी मैं राइस को पकाकर बेबी के लिए राइस को मिक्सी में से निकाल कर उसको एक पेस्ट बना के दे रही हूँ और उसमें मैं काऊ का घी और थोड़ा सा नमक डालती हूँ, तो इससे बेबी के लिए अच्छा होता है और बेबी का मुंह का टेस्ट भी अच्छा रहता है। तो अभी टाइम हुआ है दोपहर की चाय का और अभी मैं चाय पी रही हूँ। तो अभी मैं building construction की फिर से पढ़ाई करूँगी। तो इक्कीस डेज चैलेंज के बारे में सबको पता ही होगा। अगर कुछ हमें आदत लगनी होती है वो इक्कीस डेज़ में लग जाती है। अगर हमें कुछ आदत छुड़ानी होती है तो वो इक्कीस डेज़ में छूट जाती है, ऐसा कहा जाता है और ये साइंटिफिकली प्रूफ भी है। तो इस इक्कीस डेज़ का हम अपनी स्टडी के लिए यूज़ कर सकते हैं। कैसे कि हमें लगातार इक्कीस डेज़ तक अपनी स्टडी चालू रखनी है और बाद में इक्कीस डेज़ के बाद हमें हमारी बॉडी को अपने आप आदत हो जाएगी स्टडी करने के लिए। तो ऐसा रहता है इक्कीस डेज़ का चैलेंज। तो मैं मैं भी ये कोशिश करूँगी कि मैं अपना ये इक्कीस डेज़ का चैलेंज बहुत अच्छे से कंप्लीट करूँ। तो अभी मैं maths की पढ़ाई कर रही हूँ। तो maths के लिए यूट्यूब पे एक चैनल है वाई जे अकेडमी करके, मैं उस सर से maths पढ़ती हूँ और maths के लिए डेली प्रैक्टिस भी कर रही हूँ। streeworld करके यूट्यूब पे एक चैनल है ब्यूटी दीदी का, तो वो बहुत अच्छे वीडियो बनाती है। उनके वीडियो देख के मुझे एक मोटिवेशन मिलता है। उनके studyvlog रहते हैं, उसमें वो कुछ बातें बताती है, जैसे कि वो कहती है कि आराम नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, हमें हमारी बॉडी को तब तक मेहनत करवानी चाहिए कि जब तक वो थक ना जाए, जब जब तक हमारी पीठ दर्द ना करे तब तक हमें पढ़ाई करनी चाहिए, ऐसा वो बोलती है। और सच बात है, हमें आराम नहीं करना चाहिए, हमें जितना टाइम मिले उतना टाइम में हमें हमारी पढ़ाई कंप्लीट करनी चाहिए, क्योंकि पढ़ाई करने से हमें उसके बहुत फ़ायदे मिलते हैं। हमें ये बात तब नहीं पता चलती जब हम टाइम वेस्ट करते हैं, जब हमें तब पता चलती है जब हम उस टाइम का बहुत अच्छे से उपयोग करते हैं। इसलिए डेली की डेली पढ़ाई करनी चाहिए और आपको उसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो आज से मैंने रीजनिंग की प्रैक्टिस शुरू कर दी है। तो रीजनिंग में मैं काउंटिंग फिगर्स को सॉल्व कर रही हूँ। Thanks for watching.